हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे रूल थ्री ए क्या है। ठीक है, आप लोग को पता ही होगा जीडीएस में रूल थ्री ए है। ठीक है, रूल थ्री ए के वजह से ही बहुत सारे स्ट्राइक हो रहा है, बहुत आदमी अभी परेशान है। ठीक है, जीडीएस का जो डिमांड है वो पूरा नहीं होता है, ये रूल थ्री ए के वजह से ही। देखिए, आर्टिकल थ्री सेवेंटी हटा दिया गया जम्मू कश्मीर से, लेकिन जीडीएस का जो रूल थ्री ए अभी तक नहीं हटा है और इसी के लिए बहुत सारे स्ट्राइक हो रहा है, दंगल चल रहा है। ठीक है, तो ये रूल थ्री ए क्या है, ठीक है, इससे क्या लॉस हो जाता है, क्यों है, ठीक है, डिपार्टमेंट क्यों नहीं हटा रहा है और इससे जीडीएस को कितना लॉस हो रहा है, ये सब चीज़ के बारे में बात करेंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिए term and condition of engagement, first point देखिए, a sevak shall not be required to perform duty beyond a maximum period of five hours in a day. देखिए, जीडीएस को बहुत सारे काम करना पड़ता है और उसके लिए समय लगता है। ठीक है, डिपार्टमेंट उसके लिए उतना समय देता नहीं है। ठीक है, भले काम वो आठ घंटा करे, नौ घंटा करे, लेकिन उसको सैलरी कितना दिया जाता है, हाईएस्ट पाँच घंटा का ही सैलरी दिया जाता है। पाँच घंटा तो छोड़िए, चार घंटा का ही सैलरी देता है। ऐसे ही नौटंकी करने के लिए पाँच घंटा बोल दिया है। पाँच घंटा किसी का करता भी नहीं है, क्योंकि वर्कलोड जब लिया जाता है उसको तुरंत अप्लाई नहीं करते। इतना दिन से हम लोग पिछले साल ही अप्रैल में वर्कलोड दिए थे, मतलब इसी साल वर्कलोड दिए थे, अभी तक उसको उसका कोई प्रोसेस नहीं हुआ। ठीक है, तो अगर पाँच घंटा होता तो सैलरी भी बढ़ाया जाता, लेकिन अभी तक कोई प्रोसेस उसमें नहीं हुआ, तो इसीलिए अभी चार घंटा का ही सैलरी मिल रहा है। और यहाँ पे रूल थ्री ए के अकॉर्डिंग पाँच घंटा का हाईएस्ट ड्यूटी होता है, जिसका सैलरी, बेसिक सैलरी रहता है चौदह हज़ार पाँच सौ। अभी हम लोग को तेरह हज़ार, अभी हम लोग को बारह हज़ार पे ही काम करना पड़ता है। ठीक है, तो ये भी डिमेरिट्स है, बहुत बड़ा डिमेरिट्स है। आठ घंटा की ड्यूटी रहता तो सैलरी भी बढ़ता, काम में उतना प्रेशर भी नहीं आता। ठीक है, मतलब आधा घंटा का काम करा करके कम घंटा का सैलरी दिया जाता। सेकेंड पॉइंट देखिए, a sevak shall not be retained beyond sixty five years of age. मतलब जो डाक सेवक है जीडीएस, उसको सिक्सटी फाइव ईयर्स तक काम करने के लिए दिया जाएगा, फिर उसके बाद उसको रिटायर कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी मैक्सिमम जो सर्विस पीरियड है वो सिक्सटी फाइव ईयर्स तक है। थर्ड थर्ड पॉइंट में देखिए, a sevak shall have to give an undertaking that he has other source of income besides the allowance paid or to be paid by the government for adequate means of livelihood for himself and his family. यहाँ पे देखिए जीडीएस भर जन्म काम करता है बिफोर रिटायरमेंट, और उसको अपना फैमिली को भी देखना रहता है, खुद का भी ख्याल रखना पड़ता है, ड्यूटी भी करना रहता है। और यहाँ पे डिपार्टमेंट बहुत ही चालाकी से खेल लेता है, ठीक है, मतलब सी काट लेता है। यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम दिखाना पड़ेगा। भैया जब इस डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे हम एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम क्यों दिखाएं? तो ये उन मतलब डिपार्टमेंट फंसना नहीं चाहता इस चीज़ में, इस झमेले में, इसीलिए बोलता है, इसीलिए बोलता है कि जीडीएस को एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम दिखाना होगा, क्योंकि खुद वो सैलरी कम देता है, प्रॉपर सैलरी नहीं देता है, सफिशियंट सैलरी, जिससे वो खुद वो और खुद का फैमिली का ख्याल रख सके। इसीलिए अपना कमजोरी छुपाने के लिए वो बोलता है जीडीएस को एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम दिखाना होगा, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन देखिए, फोर्थ पॉइंट देखिए, a sevak can be transfer from one post या unit to another post unit in public interest, administrative और विजिलेंस ग्राउंड। मतलब जीडीएस को पब्लिक इंटरेस्ट के हिसाब से या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव के ऑर्डर से या फिर जब कभी कोई उसको प्रॉब्लम हो रहा है उस एरिया में, कोई खतरा है, तो उसको दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र भी किया जा सकता है, ठीक है। मान लो कि कोई एक्स जगह है, वहाँ पे काम धंधा नहीं हो रहा है, लेकिन वाई जगह पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और वहाँ पे डिमांड है, तो किसी भी स्टाफ को वहाँ से ट्रांसफ़र के लिए कर सकता है, मतलब दूसरे जगह पे भेज सकता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट यही है। फिफ्थ पॉइंट में देखिए, a sevak shall be outside the civil service of the union. ये सबसे, ये सबसे बड़ी गाली है, ठीक है। मतलब हम लोग डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में काम करते हुए भी हम लोग सिविल सर्विस के अंडर नहीं आते, ठीक है। सिविलियन पोस्ट पे हम लोग नहीं है, मतलब आउटसाइडर मान रहा है। इतना बड़ा काम करके, इतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दे करके हम लोग को डिपार्टमेंटल दर्जा नहीं दे रहा है, यानी सिविल सर्विस, अ, सर, सिविल सर्वेंट का दर्जा नहीं दे रहा। ये सबसे बड़ा गाली है, मतलब एक धब्बा है, समझ सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के नाम पे हम लोग एक धब्बा है, जो कि ये नहीं करना चाहिए। हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट का ही काम करते हैं, फिर भी ये सब चीज़ कर रहा है। सिक्स्थ पॉइंट देखिए, a sevak shall not claim to be at par with central government employees. मतलब हम लोग को सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय का कोई दर्जा नहीं मिलता है, ठीक है। मतलब हम लोग क्लेम ही नहीं करेंगे कि हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, we are outsider from the department. मतलब बहुत बड़ा गाली है, मतलब चुतिया समझ कर रखा है। उसके बाद देखिए सातवां पॉइंट में है, रिजाइड इन पोस्ट विलेज या delivery jurisdiction of the post office within one month after selection. मतलब बोल रहा है कि जब जीडीएस का सिलेक्शन हो जाएगा तो उसको एक महीना तक, ज्वाइनिंग से एक महीना पहले तक उसको जा कर के उस एरिया में रहना पड़ेगा, उस विलेज में रहना पड़ेगा जहाँ पे उसका सिलेक्शन हुआ है, उस post office के अंदर जाके रहना पड़ेगा, मतलब उस जुरिस्डिक्शन एरिया में। But before engagement shall be mandatory for a GDS, मतलब जैसे ही ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा उससे पहले जाकर उसको करना होगा, ठीक है, रहना होगा। Failure to reside in place of duty for GDS BPM and within delivery jurisdiction of the post office for other category of Gramin Dak Sevak after engagement shall be treated as violative of condition of engagement and liable for disciplinary action under Rule 10 of the GDS Conduct and Engagement Rule requiring re- removal or dismissal. मतलब इतना ये सब चीज़ थोप दिया है जीडीएस पे, मतलब जीडीएस को एक कुत्ता बना के छोड़ दिया, ठीक है, कह सकते पालतू कुत्ता। आजकल लेब्राडोर, पिटबुल सबको पाल के रखते हैं ना, जो कमांड देते वही करना पड़ता है। तो यहाँ पे भी देखिए जब जीडीएस का सिलेक्शन हो जाता है उसको उसी विलेज, पोस्ट विलेज में रहना होगा, ठीक है, और ज्वाइनिंग के एक महीना पहले जाकर रहना होगा, पूरा ये सब चीज़ कागज़ वगैरह सब बना करके देना होगा, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। और बीपीएम को तो रहना ही है, other category of GDS, GDS का जो दूसरा कैटेगरी मान लो एबीपीएम है, डाक सेवक, उनको भी रह के रहना होगा उसी जुरिस्डिक्शन एरिया में। अगर वो नहीं रहता है उसको gds rule 10 जो है उसके हिसाब से उसको हटा भी सकता है, डिसमिस भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, ठीक है। उसके बाद देखिए आठवां पॉइंट है, post office shall be located in the accommodation to be provided by Gramin Dak branch post master suitable for use as post office premises. मतलब बोल रहा है कि जीडीएस बीपीएम को ऑफिस चलाने के लिए भी ऑफिस प्रोवाइड कराना होगा। मतलब डिपार्टमेंट के पास इतना ज़मीन नहीं है, पैसा नहीं है जो खुद का ऑफिस खोल सके। जीडीएस बीपीएम पे ही वो प्रेशर रहेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा कि वो ऑफिस चलाने के लिए रूम प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। और उसके जगह पे क्या मिलेगा, पाँच सौ टका, चाहे रूम तीन हज़ार को हो या दो हज़ार को हो, उससे कोई लेना देना नहीं है डिपार्टमेंट को, ठीक है। कोई भी पाँच सौ टका में आजकल रूम देता भी नहीं है, एक बाथरूम मिलता ही नहीं है, रूम क्या मिलेगा। However, where accommodation is provided for post office by the central या state government, local government, village panchayat, etc., the same will be used for post office premises. <laughs> मतलब पाँच सौ टका में सोच रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या पंचायत का ऑफिस मिल जाए, कैसे मिलेगा भैया? पाँच सौ रुपया में कुछ भी नहीं होता आजकल, ऐसे ही एक दिन में खर्चा हो जाता है। तो ऐसा बढ़ाइए, ऑफिस मेंटेनेंस अलाउंस बढ़ाइए, पाँच सौ टका से कुछ नहीं होगा, कम से कम एक डेढ़ हज़ार बढ़ा दीजिए, अच्छा रहेगा, ठीक है। बीपीएम अपना पैसा क्यों खर्चा करेगा इस ऑफिस को चलाने के लिए, ठीक है।
तो ये सब चीज़ सरकार को ध्यान देना चाहिए, बहुत ही घटिया नियम है ये सब चीज़। उसके उसके बाद देखिए नौवा पॉइंट है combination of duties of sevak shall be permissible. मतलब जीडीएस को कंबाइंड ड्यूटी दिया जाता है, लेकिन उसके जगह पे बहुत कम सैलरी दिया जा रहा है, बहुत कम। महीना भर काम करेगा तो ग्यारह सत्तर या चौबीस सौ सत्तर, तेईस सौ सत्तर इस तरह से मिलता है। मतलब इतना में एक भिखारी को भी बोलेंगे ना महीना भर काम करो तो नहीं करना चाहेगा, कहेगा दो हज़ार तीन हज़ार से की होगा भैया। मतलब भर महीना काम करेगा उसको दो तीन हज़ार टका, दो हज़ार ढाई हज़ार देगा टका, ऐसे कैसे होगा। मतलब कंबाइंड ड्यूटी जीडीएस करेगा उस कम से कम दो स्टाफ का सैलरी दीजिए। अगर दो कंबाइंड ड्यूटी कर रहा है तो दस हज़ार अगर बीपीएम का है, दस हज़ार अगर एबीपीएम का है, दस हज़ार डाक सेवक है, तो अगर दोनों का वो ड्यूटी कर रहा है तो दस दस बीस हज़ार उसकी सैलरी दीजिए। नहीं, एक को सैलरी दिया जाएगा और दूसरा में कटौती कर देगा, ये भी बहुत घटिया चीज़ है। तो ये नियम कैसा लगा आपको, आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और ये नियम क्यों हटना चाहिए, क्या लॉस हो रहा है डिपार्ट, क्या लॉस हो रहा है जीडीएस को, डिपार्टमेंट को तो फ़ायदा ही हो रहा है। ये आई होप ये रूल जल्दी जल्दी हट जाए, अच्छा रहेगा, लड़ाई चलता रहेगा, दंगल। आप लोग सपोर्ट कीजिए, ठीक है, ताकि रूल थ्री ए हटे, ताकि आप लोग भी, ताकि आप लोग भी अपने हक के लिए लड़ सके, जी सके, हक से जी सके। ये सब चीज़ बहुत ही इसमें टर्म एंड कंडीशन लागू कर दिया, जिसके वजह से जीडीएस ना ही सो पा रहा है, ना ही जाग पा रहा है, ठीक है, ना ही जी पा रहा है, ना ही मर पा रहा है। बीच में छोड़ दिया है नदी में तैरने के लिए, डूबने के लिए। डिपार्टमेंट बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल रेगुलेशन लागू कर दिया, इसको कम करना चाहिए, ठीक है, नहीं तो एक दिन बहुत बड़ा विद्रोह हो जाएगा 1857 जैसे। ये सब चीज़ नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो जीडीएस आप लोग को कैसा लगा ये रूल, क्यों हटना चाहिए, आप लोग को हटा, आप लोग को बहुत कोशिश करना चाहिए इसको हटाने के लिए। मुझे तो किसी भी एंगल से ये रूल पसंद नहीं आया, ठीक है। हमेशा दबा कर करके रखा जाएगा जीडीएस को, मतलब एक तरह से सोचिए मजदूर बना कर रख दिया है, एक तरह से पालतू कुत्ता होता है ना उस तरह से बना कर रख दिया। बोलेगा सोने के लिए तो सो, बोलेगा उठने के लिए तो उठो, मतलब अपना हक के लिए कुछ नहीं कर सकता वो, ठीक है। यही है डेमोक्रेटिक कंट्री, यहाँ पे ये सब रूल रेगुलेशन लागू होते क्या होगा, अपना आवाज़ कैसे उठा सकता है कोई। So bad rule for the GDS, इसको जल्दी जल्दी हटाना चाहिए, टर्मिनेट करना चाहिए, ये सबको हटा देना चाहिए इस रूल को, ठीक है। आई होप जल्दी जल्दी हटे। Wish you all the best, all the GDS of India post. चलो बाय।